Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज शाम की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप सभी को पता है, शाम की क्लास हम लोग चलाते हैं सीटेट 2020 के लिए। सीटेट की पूरी तैयारी कराई जाती है। पूरे आपके शिक्षा शास्त्र यानी कि पेडागॉजी के सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट हम लोग कवर करते हैं, जो कि आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जा सकते हैं, जिसकी सत्रह क्लासेज हो चुकी हैं और आज क्लास नंबर एटीन है, अठारहवीं क्लास है। आप लोग क्लास को ज़रूर देख रहे होंगे और यही उम्मीद करते हैं, और अगर नहीं देख रहे हैं तो अपना ही नुकसान आप लोग कर रहे हैं। क्लासेस को ज़रूर अंत तक देखिएगा, कम से कम समय में आपके सभी क्वेश्चंस पूरी व्याख्या के साथ हम लोग कंप्लीट करते हैं। और इसके साथ ही साथ आपके पूरे एक हज़ार क्वेश्चंस भी कराए जा रहे हैं, जो कि आपके सीटेट पेडागॉजी से संबंधित हैं। पेपर वन, पेपर टू दोनों में ही आपके लिए आने वाले क्वेश्चंस हैं। आज की क्लास में आपको मिलेंगे सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, आपके पेपर वन में ईवीएस में आ सकते हैं और पेपर टू में आपके ये जो आपका एसएसटी का पोर्शन आता है उसमें क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो सभी को देखेगा, बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। और पुरानी क्लासेस का लिंक दिया गया, प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया, उनको भी ज़रूर देखेगा। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। तो पहला क्वेश्चन है, बच्चों के साथ गतिविधियाँ केवल तभी प्रभावी होती हैं जब बच्चों के साथ गतिविधियां की जा रही हैं वो कब प्रभावी होती हैं? शिक्षिका उन्हें अपनी पाठ्य योजना को पूरा करने के लिए करवाती है। शिक्षिका गतिविधि आधारित अधिगम के लिए उन अपने प्रधानाचार्य के आदेश को पूरा करने हेतु तो दिखावे के लिए करती है। उसका विश्वास है कि गतिविधि आधारित शिक्षा बच्चों को अवधारणा समझने में मदद करेगी, या फिर शिक्षिका यह नहीं जानती है कि वह ऐसा क्यों कर रही है। तो दोस्तों, गतिविधियां जो प्रभावी होती हैं कब प्रभावी होती हैं, तो आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि उसका विश्वास है, ये क्लियर है कि गतिविधियां तभी प्रभावी होती हैं। गतिविधियां पर आधारित जो शिक्षण होता है वो बच्चों की अवधारणाओं को, कॉन्सेप्ट को क्लियर करता है। किसको क्लियर करता है? बच्चों की जो कॉन्सेप्ट होती हैं उनको क्लियर करता है। और साथ ही साथ दोस्तों, जो आपके कॉन्सेप्ट के साथ ही साथ जो मेन पॉइंट होता है, बच्चों को पढ़ने का तरीका समझ में आता है और वो आसानी से उस चीज़ को समझ लेते हैं। यही आपका थर्ड नंबर ऑप्शन में दिया गया, यही चीज़ बिल्कुल सही हो जाएगी, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। देखिए क्या दिया गया कि आप कक्षा आठ में विद्यार्थियों को विविधता में एकता पढ़ा रहे हैं। ये टॉपिक का नाम है विविधता में एकता, इसको पढ़ा रहे हैं। क्लास एट्थ के बच्चे हैं, याद करते रहिए, प्रत्येक चीज़ क्लियर होती जाए आपकी क्वेश्चन के साथ ही साथ। आप विद्यार्थियों को प्रभावी तरीके से अवधारणा समझाने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि गतिविधि को करेंगे? तो क्या किया जा रहा है, विविधता में एकता टॉपिक पढ़ाया जा रहा है और उनकी कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए आप क्या करेंगे। पहला दिया गया कि विद्यालय के समीप हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजना का मॉडल दिखाएंगे, मॉडल बनाएंगे, पाठ को अच्छी तरह से पढ़ा देने के बाद परीक्षा लेंगे, हमारे देश के नृत्य के विभिन्न तरीकों का फीचर प्रस्तुत करेंगे तथा उनमें निहित समानता और अंतर का मूल्यांकन करेंगे। या फिर अगला दिया गया भारत के राज्यों की नदी विवादों पर निबंध लिखने को कहेंगे। तो दोस्तों क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, विविधता में एकता जब पढ़ाई जा रही तो यानी कि अलग अलग चीज़ों के बारे में डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया बताई जाएगी। डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया कब पता लगेगी? जब आप उनको बता पाएंगे कि अलग अलग देश में कितने नृत्य होते हैं, कितने प्रकार के उनको फीचर करके अच्छे से उनकी वीडियोग्राफी दिखाएंगे और उनमें समानता क्या है, अंतर क्या है, इसके मूल्यांकन के आधार पर जब उनको पढ़ाएंगे तो उनका पूरा टॉपिक अच्छे से कॉन्सेप्ट सहित क्लियर हो जाएगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन का भी थर्ड ऑप्शन सही हुआ। चलिए बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक विज्ञान अनुदेशनात्मक प्रक्रिया का हिस्सा नहीं होना चाहिए? तो सामाजिक विज्ञान में अनुदेशन प्रक्रिया का जो हिस्सा नहीं है इनमें से तथ्यों का श्रुतलेख, प्रतिपुष्टि तंत्र, क्रियान्वयन या फिर योजना। तो दोस्तों अनुदेशनात्मक प्रक्रिया के अंतर्गत इनमें से कौन सा पॉइंट जो दिया गया वो नहीं आता है, ये आपको बताना है। थर्ड नंबर क्वेश्चन का देखिए श्रुतलेख यानी कि हम हम बोल रहे हैं, आप सुनकर लिख रहे हैं, ये कभी भी आपके सामाजिक विज्ञान सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत नहीं आता है। तो इसका आपका पहला नंबर ऑप्शन दिया गया तथ्यों का श्रुतलेख, यही वाला पॉइंट जो दिया गया गलत दिया गया, इसी को हम लोग अलग कर देंगे, फर्स्ट नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर। अगला दिया गया विद्यार्थियों में मानचित्र को पढ़ने से जो व्यवहारिक परिवर्तन होता है वह निम्न में से संबंधित है। विद्यार्थियों में जो मानचित्र को पढ़ने से जो व्यवहारिक परिवर्तन आता है, यानी कि मानचित्र हम आपको पढ़ा रहे हैं, आपके व्यवहार में जो परिवर्तन आ रहा है वो किसमें आपके संबंधित होगा? अर्थ उपयोगी है, ज्ञान उपयोगी है, अवबोध पर आधारित है या फिर सांस्कृतिक है। फोर्थ नंबर क्वेश्चन दिया गया है और इसका आपका देखिए ज्ञान से संबंधित होता है, सीधी सी बात है, ज्ञान मतलब अवबोध यानी कि नॉलेज, इसका आपका थर्ड नंबर ऑप्शन ही बिल्कुल सही हो जाएगा। व्यवहारिक परिवर्तन जो होता है वो अवबोध से संबंधित होता है, ज्ञान से संबंधित, सीखने से संबंधित होता है। तो फोर्थ नंबर क्वेश्चन का आपका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग फाइव नंबर क्वेश्चन पर। एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक कक्षा छः के विद्यार्थियों को आदि मानव के क्रियाकलाप पढ़ाने के लिए समूहों में क्रियाकलाप करवाने की योजना बनाता है। वह समूह का नेतृत्व करने के लिए विद्यार्थियों का चयन किन गुणों के आधार पर करेगा? तो दोस्तों क्लास सिक्स का आ, में पढ़ा रहा है टीचर और आदि मानव की प्रक्रिया क्रियाकलाप समझाया जा रहा है, तो किन गुणों के आधार पर विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा? देखिए पहला ऑप्शन दिया गया विद्यार्थियों को भूमिका करने का आदेश देना और उनकी अपनी समझ के अनुसार कार्य करवाना। मुख्य भूमिकाएं होशियार विद्यार्थियों को देकर सुनिश्चित कर लेना कि उनका समूह सबसे पहले कार्य कर लेगा। अगला दिया गया योग्यता अनुसार भूमिका देना और प्रोत्साहित करना और सभी समूह सदस्यों के साथ क्रियान्वयन बनाए रखना। अगला दिया गया भूमिका चयन की स्वतंत्रता, अपनी गति से कार्य करना और समझना। तो अब आपको बताना है कि कैसा बालक किस प्रकार का कार्य कर सकता है, यही चीज़ आपको बतानी थी। फाइव नंबर क्वेश्चन है और इसका देखिए तीसरा ऑप्शन क्या दिया गया कि योग्यता के अनुसार कार्य सौंपना, उनको भूमिका देना, किस आधार पर बच्चे कर रहे हैं योग्यता अनुसार देना, थर्ड नंबर ऑप्शन दिया गया। उनको प्रोत्साहित करना और सभी समूह के सदस्यों के साथ समन्वय बनाए रखे, जो यानी कि आपस में एक समन्वय होना बहुत ही जरूरी है। तो फाइव नंबर क्वेश्चन का आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों सभी क्वेश्चंस के आंसर जरूर देते रहिएगा, इसीलिए आपको प्रत्येक क्वेश्चन के सभी ऑप्शन पढ़ के पूरी व्याख्या के साथ बताते हैं, इतना आपको प्रॉपर समय भी मिल जाता है और आप लोग घर पर रहकर अपनी पूरी तैयारी कर रहे होंगे, यही उम्मीद रखते हैं और अपनी पूरी तैयारी भी करते रहिए। सुबह आपको Daily Current Affairs की Class मिलती है, साढ़े छः बजे Class सात बजे तक जरूर मिल जाती है, उस Class को भी जरूर देखते रहिए, शेयर करते रहिए और पूरी अपनी तैयारी घर पर बैठकर ही करते रहिए। माध्यमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान शिक्षण में व्याख्यान प्रस्तुत का उपचरण है। माध्यमिक स्तर की बात हो रही है, जूनियर लेवल की बात हो रही है, पेपर टू में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान शिक्षण में व्याख्यान प्रस्तुति का उपचरण क्या होगा। व्याख्यान विधि जो होती है उसके अंतर्गत बताना, भूमिका, विकास, समाहार या फिर उपरोक्त सभी, यानी कि व्याख्यान विधि के अंतर्गत कौन-कौन से चरण आते हैं, कौन-कौन से उसके भाग होते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए तो भूमिका भी होती है इसमें, विकास भी होता है, समाहार भी होता है। तो इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखिएगा फोर्थ नंबर ऑप्शन ही बिल्कुल सटीक है सिक्स नंबर क्वेश्चन का। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन पर। प्रत्येक क्वेश्चन समझते जरूर रहिएगा। माध्यमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान शिक्षण के अंतर्गत व्याख्यान में भूमिका का क्या महत्व है। व्याख्यान के अंतर्गत भूमिका भी ऊपर आया था आपके उपचरण में भूमिका, तो वही उसी का महत्व बताना। छात्रों में अध्ययन में विषय के प्रति रुचि पैदा करना, छात्रों को किसी विषय वस्तु पर निबंध लिखने में सहायक सहायता होगी, या फिर छात्रों द्वारा किसी कार्य पर योजना बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों व्याख्यान के अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका आता है भूमिका होती है, तो भूमिका का क्या महत्व होता है, सेवन नंबर क्वेश्चन है। और काफ़ी लोग सोच रहे होंगे उपरोक्त सभी, तो ये वाला ऑप्शन सही नहीं है। पहला ऑप्शन दिया गया छात्रों में अध्ययन में विषय के प्रति रुचि पैदा करना, यानी कि कोई भी टॉपिक पढ़ाने से पहले उनको उसके लिए उसके बारे में समझाना, भूमिका तैयार करना और बच्चों की उसमें रुचि पैदा करना, यही इसका उद्देश्य होता है। तो सेवन नंबर क्वेश्चन का आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से क्या एक व्याख्यान की उपयोगिता है? व्याख्यान की क्या उपयोगिता होती है, क्यों आवश्यक होता है? व्याख्यान में समय का अपव्यय होता है, व्याख्यान में स्पष्टीकरण का महत्वपूर्ण स्थान होता है, कक्षा कक्ष में व्याख्यान के दौरान गुटबाजी होने की संभावना रहती है या फिर व्याख्यान सहभागिता के सिद्धांत पर का पालन पूर्णतः नहीं करता है। तो जल्दी से बताइएगा दोस्तों, व्याख्यान की उपयोगिता क्या होती है। एट्थ नंबर क्वेश्चन है और एट्थ नंबर क्वेश्चन का आपका कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है। तो इसका आपका दोस्तों देखिए सेकंड नंबर ऑप्शन दिया गया। व्याख्यान में जो होता है स्पष्टीकरण का महत्वपूर्ण स्थान होता है, यानी कि किसी कॉन्सेप्ट को क्लियर कराने के लिए जो उसका स्पष्टीकरण दिया जाता है इसका विशेष महत्व होता है, जो कि बालकों को समझाने में मदद करता है। और दूसरा आपको बता दें, सामाजिक अध्ययन की सबसे बेस्ट विधियों में से एक माने जाने वाली विधि है व्याख्यान विधि। याद रखिएगा, जूनियर लेवल में बात कर रहे हैं, प्राइमरी लेवल में व्याख्यान विधि आपको कभी भी यूज़ नहीं करनी होती, बहुत बार आपको बता चुके हैं, याद रखना आपका काम है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, बिल्कुल बिल्कुल एंड में हम लोग पहुंच चुके हैं। आप लोग क्लासेस को अधिक से अधिक देखते रहिए, शेयर करते रहिए और दोस्तों के को चैनल भी सब्सक्राइब करवाते रहिए। क्वेश्चन दिया गया, यदि किसी विषय के ज्ञान को छात्रों तक इस प्रकार पहुंचाया जाए जिससे कि निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति संभव हो सके, तो इस प्रक्रिया को आप क्या कहेंगे? ज्ञान है तो छात्रों को किस प्रकार से पहुंचाया जाए कि उनके जो उद्देश्य हैं वो संभव हो सके, उनको आराम से प्राप्त हो सके। शिक्षण पद्धति, पाठ्यक्रम, समायोजन या फिर अधिगम। तो यह जो प्रक्रिया होगी जिससे कि उनके निर्धारित उद्देश्य जो हैं वो पूर्ण रूप से प्राप्त हो जाएं, किस प्रकार की विधि के अंतर्गत आएंगे, उद्देश्य कब प्राप्त होंगे, जब आप किसी चीज़ को सीखेंगे। सीखने का मतलब हमने क्या आपको बताया था, लर्निंग यानी कि अधिगम। इसका आपका फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन अधिगम जो दिया गया है यही वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको प्रत्येक पॉइंट अच्छे से समझ में आ रहा होगा। नाइन क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। अब दोस्तों आज का अंतिम क्वेश्चन आपको दोस्तों एक बार फिर से बता दें, अगर क्लास पसंद आ रही हो तो ज़रूर एक सेकेंड का समय लगेगा, कमेंट करके बताइएगा, क्लास को लाइक करते रहिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। लाइक कमेंट जरूर आने चाहिए आपके। क्वेश्चन है, शैक्षिक प्रक्रिया का महत्वपूर्ण अंग निम्न में से क्या है? शैक्षिक प्रक्रिया जो है इसका प्रमुख अंग क्या होगा? शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति, शिक्षक हेतु अध्यापक की परिस्थितियां, शिक्षक द्वारा छात्रों का मूल्यांकन या फिर उपरोक्त सभी। तो जल्दी से बताइएगा शिक्षण प्रक्रिया जो होती है उसके प्रमुख अंग कौन-कौन से होते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन है, तो इसका पहला ऑप्शन दिया गया है उद्देश्यों की प्राप्ति करना, दूसरा अध्यापक की अध्यापन की परिस्थितियां और अगला छात्रों का मूल्यांकन। ये सभी आपके शैक्षिक प्रक्रिया के महत्वपूर्ण अंग होते हैं। तो इसका आपका दोस्तों फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। आज के सभी टेन क्वेश्चंस कंप्लीट हुए, उम्मीद करते हैं आपको सभी क्वेश्चंस समझ में आए होंगे, याद हो गए होंगे। अब बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, क्लास कैसी लगी आज की आपकी, ये भी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए अपनी पूरी तैयारी करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह आपको मिलेगी करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्लास, पूरी प्लेलिस्ट का लिंक नीचे दिया गया, टाइम वेस्ट मत करिए, तुरंत जाइए, पुरानी क्लासेस को भी साथ में ही देखते रहिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।